असलाम अलेकुम दोस्तों, welcome back to my channel, welcome back to Ferris kitchen, आज हम अपने kitchen में बना रहे हैं कड़ी, कड़ी पगोडा, तो हमने इसके लिए दो प्यास काटी है, तीन अदद हरी मिर्च, और ये धनिया हरा धनिया हमने डाला है, अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे, आप अपने जाइके क टावा, फूंन जायेगे, इसमें अपकितेए और जाए गाने शुख जालेंगे, आज हमने जाए गील, इसमें अप जाएगा जब अब इसमें दालेंगे चाड मसाला वन टेबल स्पून एफ राइड चीली पाउजर थोड़ा हाफ और डालेंगे अपने इजाइके के मताबिक डाल सकते हैं अगर आपको स्पाइसी खानी है तो आप जरा हो राइड कर सकते हैं अब हम इसमें आइड करेंगे बेसन आपको अच्छी किसम का लेना पड़ेगा जो क्रिस्पी जिस्ते पकोड़े बने अकसर लोड़ा सही नहीं बनता मिलता बेसन पांच पांच टेबल स्पून यह भी अंदाजे से ही आप राल सकते हैं क्योंकि जैसे बैटर आपने बनाना ह पांच टेबल स्पून हमने बेसन डाला है इसमें अब इसमें पैनल पानी अड़ करेंगे आप दोस्तों देखिए हमने पकोड़े का बैटर त्यार कर लिया ना जादा थीक होना चाहिए ना जादा पतला थोड़ा नरम सा होना चाहिए इससे पकोड़े बहुत नरम और हम फैसे बढ़ा है इसमें भरके यह भी हम मसाला भर कि वेसन यह फराइ करेंगे इसके साथ जी दोस्तों देखे यह हमारा पकोड़ों का बैटर त्यार हो चुक है अब आपको दिखाते हैं कि यह थोड़ा पतला सा है इससे पकोड़े बहुत सौट बंते हैं आई हम इसको कि इसमें बेकिन तोड़ा डालने की जुरहतनी इससे फिर और गयस पैदा होती है यह थोड़ा हम नरम रखिया पतला रखे और पकोड़े बहुत सौट बलते हैं आप ट्राइज भी कीज़ेगा आई हम पकोड़े ऑई में डालते हैं इसमिल्ला रखोनी रहीं में पकोड़े निकाले हैं आपकाई हमारा प्रशन गापकाई है अब रखियों हम निकाले हैं और प्रशन गें और रखिया नहीं है कर देख सकते हैं पकोड़ों का कितना फुक्षूरत गॉल्डन है कि में पानी आगया देखके आज जी इससे पहले हैं मैं थोड़ा आपको बताना भूल गई तीन बड़े बड़े चमच तीन से चार बड़े चमच को पानी बेश्ट को ब्लैंडर को और फिर यह कड़ी का मिक्चर त्यार हो जाएगा यहां ने पैन में डाल दिया है अपनी लेश्की में दो चमच लसं अदरग का पेस्ट फ्रेश हमने पीश के डाला है अब बाकि के मसाले आइड करें गें तो अजया हमारा अजरकलस्टनी का पेक ने है, हल्गा घोल्डन ब्राउन हो की होकिए, हमने इसको ज्यादा नहीं पकाना कि और ज्यादा dr 만ली करना ड़ी नहीं वान टेबल्स्टोन सफाजी रह प्लिपट इन आट्टोन सफाजी रहा है धरक माम प्लिपटोन नहीं दोड़ा है जाय बड़ा है एक चोटी चमच्छ फल्दी गाल एक चमच मच्छ नहीं करें मैंद्री दख्योड नहीं थे सकते के बड़नाद है बड़ना ज़ी होगा, तरह से बड़नाद है 1 टी स्पून हम ने इसमें मेती अड़ किये सुखी मेती और आदी चमबज चाट मुचाला अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे फोरी मीडिया मांच पे एक उबाल आजाएगा फिर हम इसको खलकी आज पर देंगे अब हम इसमें 2 कप और पानी डाला है कि वह बैटर हमारा थिक था अब यह हमें पतला कर दिया है अब इसको हल्की आज पर पकने के लिए इंशालला हाफ एन आवर में हमारी कड़ी क्यार हो देगी बहुत ही लजीज जएकेदार प्राय जरूर कीज़ेगा यह हमारी रेसिपी मेशार पानी किया था यह गाड़ी थी तरफ आब यह पत्के है इसका कलर बाद इसमें मजीद पकाएंगे आप अब डेख सकते हैं पहले कैसा था और अब कैसा हो गया पत्मे के बाद अब यह और पकेगी ए आज गया यह देखिए इसको प्राइब हमारी थेयार हो ज़िए बहुत ही जायकेदार कलर दिखी इतना कितना खुश्चुरत अब इसमें फकोड़े याड़ कर रहे हैं माशाला लजीज तरीम ये तरीका है तड़ी बनाने का बहुत अच्छी और यूनीक रह सकी है ये तड़ी बनाने की प्राइज जरूर कीजेगा इंशालला बहुत पसंद आएगी आपको ये रैसिपी ये देखें नाजिये नाजिये पुश्चुदार बहुत खटी परारी लजीज कड़ी का यार है अल्हुम्दुल्लाः ये तो दो देखें हमारी बहुत ही लजीज चटपटी कड़ी तेयार हो चुकी आपको शकल से पता लग रहा होगा और जरूर ट्राइ कीजेगा ये रैसिपी और पसंद आए तो लाइक और शेर करें और नेक्स रैसिपी के लिए रैडी हो जाएं क्योंके मेरी नेक्स रैसिपी है वेसन का पती सा बहुत ही यूनीक रैसिपी है जो बीड़ी लाइक एंचेर थैंक यू सो मुच्छ वाला हाफीज